नमस्कार प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। मेरा नाम है Sandeep Jyani. A very good evening to all of you. Highway engineering इस सेशन के अंदर हम रिवाइज करने वाले हैं, तो चलिए दोस्तों जल्दी से शुरू करते हैं। अगर आप इस यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं। अगर आपने अपनी ऐप अभी तक डाउनलोड नहीं की है तो Sandeep Jyani Civil Engineering नाम से ऐप है, वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि आप अपने Civil Engineering कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर पाएँ। साथ ही साथ में अगर आपने अभी तक TELEGRAM CHANNEL नहीं ज्वाइन किया है तो वो भी ज्वाइन कर सकते हैं, Sandeep Jyani नाम से TELEGRAM CHANNEL है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Highway Engineering में अब रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर मेन मेन बातें कौन सी हैं वो आपको याद रखनी है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो कोई भी हाईवे जब बनेगा तो उसके रिगार्डिंग मैप स्टडी होगी, रिकॉन्सस सर्वे होगा, प्रिलिमिनरी सर्वे होगा, उसके बाद लोकेशन सर्वे होगा। ये बात आपको याद रखनी है। सो एम आर पी एल से आप याद रख सकते हैं। कोई भी चीज़ आप परचेज करते हैं तो आप एम आर पी लेबल देखते हैं, इसी हिसाब से आप इसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट बात करें तो हिस्ट्री ऑफ Highway Engineering से रिलेटेड क्वेश्चंस अगर आपसे पूछते हैं तो क्या-क्या क्वेश्चंस बनते हैं। सबसे पुराने प्रमाण जो आज तक भी देखे जा सकते हैं वो हैं रोमन रोड्स के। सबसे पुराने रोमन रोड्स के हैं। व्हील का इन्वेंशन कौन सी सिविलाइजेशन में? मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन के अंदर हुआ। पहले जो रोड बनाई गई उसके रिकॉर्ड्स जो पाए गए वो किसके अंदर पाए गए? असीरियन एम्पायर, लगभग 1900 बीसी के अराउंड ये देखा गया। रोमन रोड्स की कुछ खास बातें, रोमन रोड्स की जो खास बात थी वो ये थी कि इनकी थिकनेस 75 से लेकर के 120 सेंटीमीटर तक थी, यानी कि ये इतनी थिक थी, रॉक से बनी हुई, और काफी कॉस्टली कंस्ट्रक्शन ये था क्योंकि ये रॉक से बनी हुई थी और इतनी ज्यादा रॉक्स यूज की गई, हैवी स्टोन्स यूज किए गए इसमें, तो बहुत सारी रोड्स आज तक भी इनमें देखी जा सकती हैं। उसके बाद नेक्स्ट ट्रेसगेट कंस्ट्रक्शन, तो ट्रेसगेट और मेटकाफ जो है वो एक सेम टाइम के ऊपर ही वर्क कर रहे थे। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने छोटे-छोटे साइज के स्टोन्स जो हैं उनका इस्तेमाल किया, 25 mm साइज के जो ब्रोकन स्टोन्स थे, और साइड स्लोप्स भी प्रोवाइड किए, ड्रेनेज पर भी ध्यान दिया। लेकिन अभी भी क्या चल रहा था, हैवी स्टोन्स नीचे रखे गए, ऊपर हल्के स्टोन्स रखे गए। Then British construction की बात करें तो इन्होंने क्रॉस स्लोप प्रोवाइड किया और साथ ही साथ में यहाँ पे इन्होंने सबग्रेड ड्रेनेज के ऊपर इतना ध्यान नहीं दिया। मैकेडम रोड्स आ गई। मैकेडम रोड्स के अंदर क्या होने लग गया, मैकेडम रोड्स के अंदर जो फाइन छोटे साइज के पार्टिकल्स थे, मैकेडम ने थोड़ा इंजीनियरिंग एस्पेक्ट लगाया कि जरूरी नहीं है बड़े-बड़े स्टोन हम यूज करें, स्ट्रेस जो आएगा वो नीचे तक उतना स्ट्रेस आएगा ही नहीं, ज्यादा स्ट्रेस अपर लेयर्स में रहेगा। तो अगर हम ब्रोकन स्टोन को अच्छे से कॉम्पैक्ट करके यूज करेंगे, स्टोन डस्ट उनके बीच में डाल करके, तो वो भी उतना ही काम करेंगे जितने बड़े-बड़े हैवी स्टोन्स। तो मैकेडम कंस्ट्रक्शन उसके बाद पॉपुलर होना शुरू हो गया। फिर वाटर बाउंड मैकेडम आ गया। इसके अंदर क्या था, स्टोन्स, स्टोन की डस्ट, वाटर और अच्छे से उसको कॉम्पैक्ट कर दिया, तो वो वाटर बाउंड मैकेडम आ गया। उसके ऊपर आपने बिटुमिन यूज़ कर लिया, फिर उसके बाद कंक्रीट आ गया, तो धीरे धीरे मॉडर्न रोड्स बननी शुरू हो गई। History of highway engineering in India से रिलेटेड क्वेश्चंस क्या क्या बनते हैं। सबसे पहली कमेटी जो शुरू हुई Highway Engineering के रिगार्डिंग वो थी हाईवे पे जो ध्यान देना शुरू हुआ कि रोड कंस्ट्रक्शन के ऊपर हम वर्क करते हैं, वो थी जयकार कमेटी। एम आर जयकार की अध्यक्षता में ये हुई। तो 1927 के अंदर ये आपको याद रखना है, इसके अंदर 2020 प्लान्स आए थे, 20-20 साल के प्लान्स आए थे। इनमें देखें आप आईआरसी कब फॉर्म हुआ, इंडियन रोड कांग्रेस कब फॉर्म हुआ, 1934 के अंदर आईआरसी फॉर्म हुआ था। सेंट्रल रोड फंड कब फॉर्म हुआ, सेंट्रल रोड फंड 1929 के अंदर फॉर्म हुआ, ये आपको याद रखना है। मोटर व्हीकल एक्ट 1939 के अंदर, मोटर व्हीकल एक्ट 1939 में सीआरआरआई का गठन किया गया था 1950 के अंदर, 1950 के अंदर। So central road research institute 1950 में, ये वेल ये आपको ईयर्स याद रखने हैं। सबसे पहला 20 ईयर प्लान क्या था, नागपुर रोड कांग्रेस था 1943 के अंदर, सबसे पहला 1943 के अंदर। देन इसके अंदर अगर टारगेट की बात करें तो 16 किलोमीटर की रोड बनानी थी पर 100 स्क्वायर किलोमीटर के अंदर। सेकंड बॉम्बे रोड कांग्रेस 1961, बॉम्बे रोड कांग्रेस जो है वो सेकंड 20 ईयर प्लान था और इसके अंदर जो टारगेट रखा गया था वो था 32 किलोमीटर की रोड पर 100 स्क्वायर किलोमीटर के अंदर और साथ ही साथ में 1600 किलोमीटर की एक्सप्रेसवेज भी। Then Lucknow road Congress, Lucknow road Congress की बात करें तो ये थर्ड 20 ईयर प्लान था हमारा, जिसके अंदर टारगेट रखा गया था 82 किलोमीटर पर 100 स्क्वायर किलोमीटर।
हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा जाता है वो है कि नागपुर क्लासिफिकेशन से रिलेटेड किन किन रोड्स में उसे क्लासीफाई किया गया। National highway, state highway, major district road, other district road और विलेज रोड, पांच कैटेगरी के अंदर इसे क्लासीफाई किया गया, ये आपसे पूछ सकता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछता है वो है मॉडर्न लखनऊ क्लासिफिकेशन से रिलेटेड। मॉडर्न लखनऊ क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन क्या बनेगा कि आपको ये दे देगा state highways as per modern Lucknow classification, state highways lies under the category of, तो आपको बताना है सेकेंडरी रोड। प्राइमरी के अंदर एक्सप्रेसवे और नेशनल हाईवे, फिर स्टेट हाईवे और मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड आ गए सेकेंडरी में, टर्शरी के अंदर अदर डिस्ट्रिक्ट रोड और विलेज रोड्स। ये क्लासिफिकेशन किसने बताया? ये मॉडर्न लखनऊ क्लासिफिकेशन बताया गया। उसके बाद जैसा सर्वेइंग में हम देखते हैं, ये जो एरोज सिंबल्स ये सेम हाईवे के अंदर भी यूज किए जा सकते हैं, तो इनकी नॉलेज भी वही सेम है जो रेफरेंस हमने लिया था सर्वे में। geometric design of highway के अंदर आपको कौन कौन से एलिमेंट्स देखने होते हैं। सबसे पहले अगर हम आए उसके क्रॉस सेक्शन के अंदर जो एलिमेंट्स दिखते हैं या उसके ज्योमेट्रिक डिजाइन के लिए फैक्टर्स कौन से हैं। पहला type of road. Type of road का मतलब रूरल रोड है या फिर अर्बन रोड है। रूरल रोड है तो रूरल एरिया से national highway, expressway, state highway, major district road, other district road, village road, ये सब जाएंगी। अर्बन के अंदर आ जाएंगे expressway, arterial, sub arterial, collector और लोकल स्ट्रीट्स। तो एज सच कुछ याद रखने वाला इनमें से अभी तक तो नहीं बना। याद रखने वाली चीजें क्या हो सकती हैं? अगर कोई क्वेश्चन आपसे पूछ ले जैसे कि आर्टिकुलेटेड व्हीकल जिसके एक से ज्यादा, दो से ज्यादा एक्सेल हैं, आर्टिकुलेटेड व्हीकल मतलब जो दो पार्ट्स में डिवाइडेड हो ऐसा व्हीकल, फ्रंट वाला पार्ट अलग से टर्न कर रहा है पीछे वाला, तो उसकी हाइट, उसकी लेंथ कितनी होगी, हाइट कितनी हो सकती है, width of the vehicle maximum कितना हो सकता है। तो इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछता है। जैसे एक क्वेश्चन ये हो सकता है कि ट्रक और ट्रेलर कॉम्बिनेशन जो है उसकी लेंथ कितनी होगी, लास्ट टू लास्ट ईयर पूछा था तो 18 मीटर होगी। तो इन टेबल से रिलेटेड कोई डेटा बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेगा टोपोग्राफी से रिलेटेड कि किसी भी एरिया के जो मैन मेड या फिर नेचुरल फीचर्स होते हैं वो हम टोपोग्राफी में एक्सप्रेस करते हैं। तो टोपोग्राफी प्लेन कब बोलेंगे? जब 0 टू 10 क्रॉस स्लोप होगा, उस पर्टिकुलर लोकेशन का जो स्लोप होगा वो 0 टू 10% है तो प्लेन, 10 टू 25 रोलिंग, 25 से 60 के अंदर माउंटेनियस और ग्रेटर देन 60 के अंदर स्टीप टेरेन आ जाता है। तो ये टेबल आपको याद होनी चाहिए।
ट्रैफिक कैपेसिटी जब हम मेजर करते हैं तो पैसेंजर कार यूनिट्स में मेजर करते हैं। एक साइकिल को, मोटरसाइकिल को या स्कूटर को हम आधी पैसेंजर कार यूनिट के बराबर कंसीडर करते हैं। देन कार्स की बात करें, वैन्स की, ऑटो रिक्शा की, तो इनको वन कंसीडर करेंगे। साइकिल रिक्शा को तीन कार के वन पॉइंट फाइव कार के बराबर कंसीडर करेंगे, क्योंकि ये कंजेशन क्रिएट करेगा, रुकावट पैदा करेगा ट्रैफिक के फ्लो में। पैसेंजर कार यूनिट्स जो हमने यूनिट यूज की है व्हीकल्स का काउंट करने के लिए, वो on the basis of how much congestion they create, इसके हिसाब से की है हमने। बुलक कार्ट के लिए हम सिक्स यूज करते हैं। लार्ज बुलक कार्ट अगर हमारे पास है तो उस केस में हम एट यूज करते हैं। बस के लिए, ट्रक के लिए थ्री कार्स के बराबर, मतलब एक बस जो है वो तीन कार के बराबर कंजेशन क्रिएट करती है, इसीलिए हम उसे तीन कार के बराबर काउंट कर लेते हैं। जब हम हाईवे को डिजाइन करते हैं तो हाईवे को डिजाइन करते हैं थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम के लिए, थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम के लिए डिजाइन करते हैं। तो एक साल में ऐसे 29 आवर्स होंगे जब कंजेशन क्रिएट करने की पॉसिबिलिटी बनेगी। इसका मतलब 0.33%, 29 आवर्स आउट ऑफ 365 इंटू 24, तो 0.33% ये वैल्यू आ जाती है हमारे पास। डिजाइन स्पीड की बात करें तो एक्सप्रेस वेज के लिए जो हम डिजाइन करेंगे तो वो डिजाइन करते हैं 120 किलोमीटर पर आवर के लिए। अगर हम नेशनल हाईवे और स्टेट हाईवे को, तो हम डिजाइन करेंगे कि 100 किलोमीटर पर आवर वाला व्हीकल भी सेफली इस पर चल पाए, और कम से कम 80 के लिए तो डिजाइन करेंगे ही करेंगे। एक्सप्रेस वे के केस में कम से कम 100 के लिए तो डिजाइन करेंगे ही करेंगे। लॉन्गिट्यूडिनल कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन 0.35 होता है, लेटरल कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन 0.15 होता है। अगर व्हील मूव कर रहा है लेकिन आगे नहीं बढ़ रहा है तो वो स्लिप कर रहा है। अगर व्हील इतना मूव नहीं कर रहा लेकिन व्हीकल आगे बढ़ रहा है तो वो स्किड कर रहा है। अनइवननेस इंडेक्स किससे पता करते हैं हम? बम्प इंटीग्रेटर से अनइवननेस इंडेक्स हम पता करते हैं। क्रॉस सेक्शन एलिमेंट्स में कैरिज वे क्या होता है, इनकी विड्थ पूछता है आपसे बेसिकली। कैरिज वे हमें पता है कि वो पोर्शन उस पूरी रोड का, रोड तो यहाँ से यहाँ पूरी है, ये हाईवे तो पूरा ही है, लेकिन हाईवे का वो पोर्शन जहां पर व्हीकल्स मूव करते हैं वो कैरिज वे कहलाता है। अब कैरिज वे ड्यूअल भी हो सकता है, single with two way traffic भी हो सकता है। तो यहाँ पर एक और एक, दो लेन का आपको हाईवे नजर आ रहा है। यहाँ पर एक लेन, दूसरी लेन, तीसरी और चौथी, चार लेन का हाईवे आपको यहाँ पर नजर आ रहा है, जिसमें दो लेन्स जाने के लिए हैं, दो लेन आने के लिए, बीच में आपने ट्रैफिक सेपरेटर या मीडियन लगाया हुआ है। देन मीडियन है, ट्रैफिक सेपरेटर है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस क्या-क्या पूछते हैं उनके ऊपर आ जाते हैं। क्वेश्चन पूछता है कि अगर सिंगल लेन का हाईवे है तो 3.75 मीटर उसकी विड्थ होगी, ड्यूअल लेन लेकिन उसके अंदर ये कर्व नहीं है, रेज्ड बॉर्डर्स या कर्व्स नहीं प्रेजेंट हैं ऐसे, तो उस केस में सेवन मीटर, अगर रेज्ड कर्व है तो 7.5 मीटर, मल्टी लेन हाईवे के केस में 3.5 मीटर पर लेन कंसीडर करेंगे, इंटरमीडिएट लेन के केस में 5.5 मीटर कंसीडर करेंगे। शोल्डर्स की विड्थ डिजायरेबल तो है 4.5 मीटर, लेकिन कम से कम 2.5 मीटर तो कंसीडर की जाए। उसके बाद मीडियन या ट्रैफिक सेपरेटर 5 मीटर डिजायरेबल है, लेकिन कहीं पर अगर रिस्ट्रिक्ट कर दी जाए तो 3 मीटर तक भी ले सकते हैं। 5 मीटर डिजायरेबल है कि ट्रैफिक सेपरेटर या मीडियन जो है डिवाइडर उसकी इतनी विड्थ हो। ब्रिज के ऊपर 1.2 से 1.5 मीटर इसकी विड्थ रहेगी। देन राइट ऑफ वे क्या है? राइट ऑफ वे वो टोटल विड्थ है रोड की जिसके अंदर रोड के सारे के सारे एलिमेंट्स आ जाते हैं। क्रॉस स्लोप या कैम्बर से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछता है, तो कैम्बर जो हम प्रोवाइड करते हैं वो कैम्बर कंक्रीट या बिटुमिनस के केस में और हैवी रेन के केस में 2%, लाइट रेन के केस में 1.7%। अगर आपके पास थिन बिटुमिनस सरफेस है तो 2.5% और 2, ग्रेवल या वाटर बाउंड मैकेडम है तो उस केस में 3 और 2.5, एंड लास्ट वन आपके पास आ जाते हैं कि अगर अर्दन रोड है तो उस केस में 4 और 3, ये वैल्यूज हैं। इनमें से ज़्यादातर क्वेश्चंस इनके अराउंड पूछे जाते हैं, कंक्रीट या बिटुमिनस के लिए हैवी रेन के केस में 2%, लाइट रेन के केस में 1.7। साइट डिस्टेंस कंसिडरेशन में आए हम तो साइट डिस्टेंस कंसिडरेशन में सबसे पहला साइट डिस्टेंस आता है एसएसडी। एसएसडी के फॉर्मूले को आपको याद रखना है, अप गोइंग अपवर्ड्स और गोइंग डाउनवर्ड्स और फ्लैट टेरेन पे भी। तो अगर फ्लैट रोड के ऊपर व्हीकल मूव कर रहा है तो v into T, T reaction time होता है। एसएसडी के केस में रिएक्शन टाइम कंसीडर किया जाता है 2.5 सेकेंड्स। ड्राइवर का जो आई लेवल है वो हम कंसीडर करते हैं 1.2 मीटर्स। ऑब्जेक्ट या ऑब्स्टेकल जो सामने आता है वो 15 सेंटीमीटर उसकी हाइट कंसीडर करते हैं। When vehicle is moving on a gradient, up the gradient जा रहा है तो उस केस में v square upon two G mu plus आ जाएगा। यहाँ पर डाउन द ग्रेडियंट आ रहा है तो mu minus zero point zero one N आ जाएगा। तो एसएसडी से रिलेटेड ये फॉर्मूला याद रखना। एक बात तो ये, अगर एक ऐसी रोड है जिस पर इस तरफ से भी व्हीकल आ रहा है, इस तरफ से भी आ रहा है, तो दोनों के एसएसडी कैलकुलेट कर लेना आप। तो SSD one plus SSD two calculate करके आपको आंसर करना है। आईआरसी के प्रोविजंस आपको याद रखने हैं कि अगर सिंगल लेन रोड है और टू वे ट्रैफिक है तब जो एसएसडी कैलकुलेट किया जाएगा वो ट्वाइस ऑफ एसएसडी कैलकुलेट किया जाएगा। सिंगल लेन रोड है, वन वे ट्रैफिक है तो दो नहीं करेंगे, तब ट्वाइस नहीं करेंगे हम उस केस में। नेक्स्ट, ये जो ड्राइवर की और ऑब्जेक्ट की हाइट है ये आप याद रखना। कहीं पर अगर एसएसडी नहीं प्रोवाइड किया जा सकता तो प्रॉपर साइन बोर्ड दिए जाएंगे। ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस से रिलेटेड क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको याद रखनी है। इसे पासिंग साइड डिस्टेंस के नाम से भी हम जानते हैं।
ओएसडी के केस में ड्राइवर की और ऑब्स्टेकल की हाइट दोनों ही 1.2 मीटर ली जाती हैं, ये आपको याद रखना है। रिएक्शन टाइम ओएसडी के केस में 2 सेकंड कंसीडर किया जाता है, रिएक्शन टाइम 2 सेकंड कंसीडर करेंगे। तीन डिस्टेंस कैलकुलेट करने हैं। D1, D1 क्या होता है, जब स्लो मूविंग व्हीकल के पीछे जो ओवरटेक करने वाला व्हीकल होता है वो इसके पीछे पीछे जितनी देर चलता है रिएक्शन टाइम में, वो D1। D2 overtaking operation के दौरान जो डिस्टेंस ये ट्रेवल करता है उस टी टाइम ओवरटेकिंग ऑपरेशन के टाइम के दौरान जो ओवरटेक करने वाला व्हीकल डिस्टेंस ट्रेवल करता है वो D2, which is equal to distance travelled by slow moving vehicle plus initial spacing maintained by the vehicle and final spacing maintained by the vehicle. So B plus 2S के बराबर D2 होता है। D3 is in the duration of overtaking operation, vehicle coming from opposite direction covers the distance D3 in that particular time T. तो वो आपको याद रखना है। D1 की value reaction time into velocity B की, स्लो मूविंग व्हीकल की, क्योंकि A B के पीछे आकर के कुछ दूर उसी की वेलोसिटी से चला था। D2 calculate करने के लिए आप उसे लिखेंगे B plus two S, S की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे और S की वैल्यू कैलकुलेट जब आप करेंगे तो स्पेसिंग IRC हमें बताएगा कितनी मेंटेन करनी है, उसकी वैल्यू आती है 0.7 VB plus length of the vehicle. Length of vehicle question में नहीं दिया हुआ है तो 6 मीटर कंसीडर करेंगे हम। इसमें एक चीज और भी है कि अगर आपको स्लो मूविंग व्हीकल की स्पीड नहीं दी हुई हो तो जितनी डिजाइन स्पीड होगी दी हुई क्वेश्चन के अंदर उसमें से 16 किलोमीटर पर आवर कम कर लेना अगर KMPH में दी है। मीटर पर सेकंड में वैल्यू दी है तो 4.5 मीटर पर सेकंड कम करके स्लो मूविंग व्हीकल की स्पीड बतानी है आपको। टाइम का फॉर्मूला याद रखना है, root of four S by A. Acceleration question में गिवन रहेगा कि कितना एक्सेलरेशन यूज किया है। इन एनी वर्स्ट केस की अगर दिया हुआ ही नहीं हो तो स्पीड दी हुई होगी तो 80 के करस्पॉन्डिंग 0.72 यूज करना है, 100 के लिए 0.53 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर एक्सेलरेशन आपको यूज करना है। तो सबसे पहला स्टेप क्या होगा, टी कैलकुलेट करेंगे, root of four S by A, S calculate कर लेंगे हम आईआरसी के फॉर्मूले 0.7 VB plus length of the vehicle से, एस की वैल्यू उसमें पुट करेंगे तो टी आ जाएगा। जब कैपिटल टी हमारे पास आ जाएगा फिर हम कैलकुलेट करेंगे D two, D two is equal to B plus twice of S. B की वैल्यू कैसे लिखेंगे, वेलोसिटी ऑफ बी, और फिर वो किस कितना टाइम ले रहा है ओवरटेकिंग के अंदर, उससे हम वो डी टू डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे। देन नेक्स्ट आते हैं हमारे हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट डिटेल्स के अंदर, जिसके अंदर की मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है सेंट्रीफ्यूगल रेशियो क्या होती है। सेंट्रीफ्यूगल रेशियो होती है centrifugal force divided by M G P by W, जिसकी वैल्यू आती है V square upon G R के बराबर। तो ये सेंट्रीफ्यूगल रेशियो अगर आपसे क्वेश्चन में पूछे कि व्हाट इज सेंट्रीफ्यूगल रेशियो, तो P upon W G, M V square upon R जो होता है centrifugal force divided by M G.
या फिर इसे सॉल्व करेंगे तो V square upon G R बन जाता है। देन आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है वो कि ओवरटेकिंग ना हो उसके लिए क्या कंडीशन है, स्किडिंग ना हो उसके लिए क्या कंडीशन है। तो नो स्किडिंग की कंडीशन क्या है कि इस सेंट्रीफ्यूगल रेशियो से फ्रिक्शन की वैल्यू ज्यादा होनी चाहिए या बराबर होनी चाहिए तो स्किड नहीं करेगा। नो स्किडिंग सिचुएशन के लिए म्यू की वैल्यू ज्यादा होनी चाहिए V square upon G R से। नो ओवरटर्निंग की सिचुएशन के लिए बी बाई टू एच की वैल्यू ज्यादा होनी चाहिए V square upon G R या सेंट्रीफ्यूगल रेशियो से। बी क्या है, दोनों व्हीकल के टायर्स का सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस या व्हील्स का centre to centre distance. H क्या है, ग्राउंड से या फिर इस रोड के सरफेस से इस व्हीकल का सीजी कितनी हाइट के ऊपर है, तो ये वैल्यू याद रखनी है बस। अगर B by two H friction से बड़ा है तो मतलब व्हीकल स्किड करेगा, ओवरटर्न नहीं होगा पहले। अगर एफ ज्यादा है, फ्रिक्शन ज्यादा है, तो व्हीकल पहले स्किड नहीं करेगा, पहले ओवरटर्न कर जाएगा। सुपर एलिवेशन प्रोवाइड करते हैं हम इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से काउंटर एक्ट करवाने के लिए। सुपर एलिवेशन में अभी आपको याद क्या क्या रखना है। इन एनी केस अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कि write down the exact expression of super elevation, तो सुपर एलिवेशन का एग्जैक्ट एक्सप्रेशन तो ये है V square upon G R tan theta plus F upon one minus mu into tan theta. Exact expression तो ये है और आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं म्यू या एफ से फ्रिक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं। एग्जैक्ट एक्सप्रेशन तो ये है जो हम न्यूमेरिकल्स में यूज करते हैं या 99% ऑफ द टाइम यूज होता है, वो है E plus F is equal to V square upon G R. E plus F is equal to V square upon G R. यहाँ पे म्यू की जगह एफ लिख लें अगर आपको कंफ्यूजन है तो, ठीक है। अब क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। E plus F is equal to V square upon G R, ये फॉर्मूला कब यूज करेंगे? जब स्मॉल we की वैल्यू मीटर पर सेकेंड में दी हुई हो। E plus F is equal to capital V square upon one twenty seven R कब यूज करेंगे? जब कैपिटल वी किलोमीटर पर आर में हो। अगर फ्रिक्शन की वैल्यू जीरो कर दें तो उस वक्त जो सुपर एलिवेशन होगा उसे हम कहते हैं इक्विलिब्रियम वाला सुपर एलिवेशन, जो कि होगा V square capital V square upon one twenty seven R या फिर small V square upon G R के बराबर होगा। अगर मिक्स्ड ट्रैफिक कंडीशन के लिए पूछे, अगर मिक्स्ड ट्रैफिक कंडीशंस के लिए पूछे तो उस केस में जो वेलोसिटी होती है उसका 75% कंसीडर करते हैं, तो उसका एक्सप्रेशन बन जाएगा 0.75 वी का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय 127 आर, तो वो v square upon two two five R बन जाता है। तो ये फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए और इनके अंदर कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। Done. When the pavement is horizontal, तो उस केस में अगर पेवमेंट हॉरिजॉन्टल है और कोई कर्व आया, अब ये व्हीकल जो जा रहा था ये वाली साइड इनर साइड होगी, ये साइड आउटर साइड है। इनर आउटर कैसे बोल रहे हैं कि इस कर्व का सेंटर इस तरफ लाई करेगा तो ये इनर है, वो वाली आउटर है। तो ऐसे केस में टेंडेंसी बनेगी कि ये व्हीकल ऐसे पलट रहा होगा, यानी कि ये वाला व्हील, इनर वाला व्हील उठ रहा होगा, आउटर वाला नहीं उठ रहा होगा। तो आउटर वाले के अबाउट, ये इनर ये आउटर, आउटर वाले के अबाउट टॉपलिंग हो रही होगी, टर्निंग हो रही होगी, तो आउटर व्हील पे प्रेशर ज्यादा होगा अगर सुपर एलिवेशन प्रोवाइड नहीं किया है। अगर फ्रिक्शन एग्जिस्ट नहीं कर रहा है यहां पर, तो उस केस में तो कोई प्रेशर नहीं बनेगा, इनर पे आउटर पे इक्वल होगा, क्योंकि फ्रिक्शन है जिस वजह से वो स्किड नहीं कर पा रहा और वो ऐसे टर्न कर रहा है। अगर फ्रिक्शन नहीं होगा तो इनर और आउटर व्हील पे प्रेशर इक्वल होगा। When the limiting condition of overturning occurs, ये जस्ट पलटने वाला ही है, तो उस केस में इनर व्हील जो है वो उठ जाएगा, तो इनर व्हील पे प्रेशर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब नेक्स्ट मिक्स्ड कंडीशन के लिए आपको क्या यूज करना है, V square upon two two five R use करना है। आईआरसी क्या कहता है? आईआरसी कहता है प्लेन एंड रोलिंग टेरेन के लिए मैक्सिमम सुपर एलिवेशन जो है वो 7% है, हिल रोड्स के लिए 10%, अर्बन रोड स्ट्रेचेस के लिए 4% है। ये आपको याद रखना है, ये वैल्यूज आपको याद रखनी है। वो मिनिमम रेडियस की इतनी तो कम से कम रेडियस प्रोवाइड कर ही दीजिए, वो मिनिमम रेडियस कहलाती है रूलिंग मिनिमम रेडियस, जो कि फ्यूचर में अगर हम मान लीजिए हमने आज हाईवे डिजाइन कर लिया 100 किलोमीटर पर आवर के लिए, तो अगर रेडियस इतनी सी प्रोवाइड कर दी कि बस पूरा पूरा काम चल रहा है, अगर आपने रेडियस इतनी सी ही प्रोवाइड कर दी कि बस पूरा पूरा हमारा काम चल रहा है, तो फ्यूचर में इस हाईवे पे अगर आपने स्पीड बढ़ानी है तो फिर ये पूरा का पूरा कर्व दोबारा से डिजाइन करना पड़ेगा आपको, फिर से लैंड के ऊपर आपको उसी के प्रोविजंस लेने पड़ेंगे कि इस कर्व की रेडियस कैसे इंक्रीज करें। फिर कर्व की रेडियस इंक्रीज करने के लिए फिर से हमें पूरा कॉस्ट या एक्सपेंडिचर करना पड़ेगा। इसके बजाय हम पहले से ही थोड़ी रेडियस ज़्यादा ले लें। कैसे ज़्यादा ले लें कि ई की वैल्यू आप ये मान लीजिए जब मैक्सिमम से मैक्सिमम आ जाएगी, एफ की वैल्यू मैक्सिमम से मैक्सिमम मान लीजिए, तो उस वक्त और वेलोसिटी जो अभी प्रेजेंट डिजाइन वेलोसिटी है वो मैक्सिमम वाली वो ले लीजिए, तो वेलोसिटी भी मैक्सिमम ले लीजिए, तब आर की वैल्यू जो कम से कम अडॉप्ट करनी ही पड़ेगी आपको ऐसे सिनेरियो में, जब ई भी मैक्सिमम यूटिलाइज कर चुके, एफ भी मैक्सिमम यूटिलाइज कर चुके, तो उस केस में आर की वैल्यू जो होगी वो आप पुट कर दीजिए यहाँ। तो वो है ruling minimum radius. Ruling minimum radius का फॉर्मूला वही है, E plus F is equal to V square upon G R वाला, बस ई और एफ की वैल्यू मैक्सिमम वाली पुट करनी है, डिजाइन वेलोसिटी इसमें पुट करनी है आपको। नेक्स्ट, एक्स्ट्रा वाइडनिंग से रिलेटेड कंफ्यूजन क्या होता है? एक्स्ट्रा वाइडनिंग से रिलेटेड कंफ्यूजन होता है कि आपसे एक्स्ट्रा वाइडनिंग पूछी है रोड की, या सिर्फ ऑफ ट्रैकिंग या मैकेनिकल वाइडनिंग पूछी है, या फिर सिर्फ साइकोलॉजिकल वाइडनिंग पूछी है। तो ये आप याद रखना। ऑफ ट्रैकिंग पूछे तो N L square upon two R use करना है, साइकोलॉजिकल वाइडनिंग पूछे तो V upon nine point five root R ये पुट करना है। ट्रांजिशन कर्व से रिलेटेड तीन मुख्य बातें हैं। ट्रांजिशन कर्व किसके हिसाब से प्रोवाइड करते हैं? पहला कंफर्ट कंडीशन के हिसाब से कि जब टर्न पे जाएं हम तो on the basis of rate of change of centrifugal acceleration. दूसरा कि सुपर एलिवेशन कैसे इंट्रोड्यूस करवाया जाए कि आगे जाकर के ये सर्कुलर कर्व स्टार्ट होने वाला है, और अगर सर्कुलर कर्व स्टार्ट होगा तो उसको आउटर पेवमेंट को कुछ रेज करना पड़ेगा हमें, जिसे हम सुपर एलिवेशन कहते हैं। अब इसे एकदम से तो रेज कर नहीं सकते, बीच में ट्रांजिशन कर्व इंट्रोड्यूस करवाया जिससे कि अब धीरे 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 पेवमेंट को रेज करेंगे। तो सेकंड मेथड जो होगा ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड करने का वो ये है कि outer edge of the road को धीरे धीरे उठाते चले जाना ताकि यहां तक इतने सुपर एलिवेशन तक पहुंच जाए। So rate of introduction of super elevation. तीसरा आईआरसी जो कहता है कि कम से कम इतना लेंथ तो प्रोवाइड करना ही करना, तो वो थर्ड है आईआरसी के अकॉर्डिंग। इन तीनों में से जो मैक्सिमम है वो हम प्रोवाइड कर देते हैं। ट्रांजिशन कर्व से रिलेटेड आईआरसी कहता है कि कौन सा, कौन सा कर्व आप यूज करेंगे, तो स्पाइरल कर्व हम यूज करते हैं। आईआरसी रिकमेंड्स स्पाइरल कर्व क्योंकि ये सारी, अ, जो रिक्वायरमेंट्स है उनको फुलफिल करता है। Rate of change of centrifugal acceleration भी कंफर्ट कंडीशन के अकॉर्डिंग एकदम सही रहता है, स्मूथ रहता है। ट्रांजिशन कर्व की अगर हम बात करें तो it is infinite at one edge और दूसरे पे रेडियस के बराबर पहुंच जाता है जो कर्व की रेडियस होती है। We cube upon C R, ये फॉर्मूला याद रखना है और सी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है eighty upon seventy five plus three point six V, या कैपिटल वी लिखेंगे तो फिर 3.6 लिखने की जरूरत नहीं है। आपको rate of change of centrifugal acceleration की यूनिट मीटर पर सेकंड क्यूब बतानी है। इसकी वैल्यू 0.5 से 0.8 होनी चाहिए।
सेकेंड केस में length of transition curve calculate करना है अगर, तो length of transition curve calculate करने के लिए ये जो पेवमेंट के आउटर एज को अगर हमने एक्स अमाउंट से रेज करना है तो आईआरसी जो, तो ये मेथड क्या कहता है, ये मेथड कहता है कि अगर आप 150 मीटर का हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस चलेंगे ना प्लेन और रोलिंग टेरेन में, तो एक मीटर का राइज देना है, हर 150 मीटर पर एक मीटर का राइज देना है। तो x metre पर कितना राइज देना है, 150x का। तो इस केस में length of transition curve second case में 150 इंटू एक्स, जितना अमाउंट से भी राइज करवाना है आपको, 150 इंटू एक्स आपको प्रोवाइड करना है प्लेन एंड रोलिंग टेरेन के अंदर। बिल्टअप एरियाज में 100x और हिल रोड्स के केस में 1 in 60। Plain and rolling के अंदर 150x, 100x, built up areas में 60x, mountainous and steep regions के अंदर। ये नेक्स्ट पेज पे लिखे हुई है चीजें, यहाँ से हटा देते। तो ये वैल्यूज आपको याद रखनी है इस सेकंड मेथड से। नेक्स्ट बात यह है कि इस सुपर एलिवेशन को प्रोवाइड किया जा सकता है rotating the pavement about centre, इस सेंटर के अबाउट पेवमेंट को ऐसे रोटेट कर दो या फिर इस पेवमेंट के आउटर एज को ही पूरा उठा दो। तो दो तरह से सुपर एलिवेशन हम प्रोवाइड कर सकते हैं, इसी के हिसाब से ये एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करके हम उसमें पुट करेंगे। नेक्स्ट आते हैं आईआरसी के हिसाब से। एम्पेरिकल फार्मूला जो आईआरसी रिकमेंड करता है वो है 2.7 V square by R. Objective question के अंदर जब भी कोई चीज मेंशन ना हो कि लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व अगर कैलकुलेट करनी हो आपको और मेंशन ना हो कि किससे करना है, तो हमेशा आईआरसी वाले से करना। अगर क्वेश्चन में ऐसे वर्ड यूज करे कि कम से कम इतना ट्रांजिशन कर्व तो प्रोवाइड करो ही करो, लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व कम से कम इतनी तो हो ही। आईआरसी क्या कहता है जी, फर्स्ट से कैलकुलेट कर लेना, फर्स्ट मेथड से, सेकंड मेथड से कैलकुलेट कर लेना, और कम से कम इतनी तो प्रोवाइड करना ही करना। तो फर्स्ट से मान लीजिए वैल्यू आई 150 मीटर, सेकंड से वैल्यू आई 170 मीटर, और आईआरसी के फॉर्मूले के हिसाब से आई 190 मीटर, तो आईआरसी क्या कहेगा कि कम से कम 190 तो प्रोवाइड करना। तो जब मिनिमम वर्ड यूज किया हुआ हो क्वेश्चन में तो कहीं कंफ्यूजन का कोई स्कोप ही नहीं है, आपको आईआरसी से ही कैलकुलेट करना है 2.7 we square by are. तो ये रखना है आपको याद प्लेन एंड रोलिंग टेरेन के लिए। अगर हिली टेरेन की बात करें तो V square by R. Question ऐसा भी पूछ सकता है कि वेलोसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है या वेलोसिटी के स्क्वायर के directly proportional length, length of transition curve, तो V cube upon C R से कंफ्यूज मत होना अनटिल एंड अनलेस वो क्लियरली खुद ना बोले। V cube upon C R में वो खुद ना बोले जब तक, कि as per rate of change of centrifugal acceleration ही बताना है। अगर वो सिंपली पूछे लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व कैसे वेरी कर रहा है वेलोसिटी के साथ, स्क्वायर के साथ वेरी कर रहा है। नेक्स्ट वर्टिकल अलाइनमेंट में क्वेश्चन ऐसा भी पूछता है कि प्लेन एंड रोलिंग टेरेन के केस में रूलिंग ग्रेडियंट कितना होगा, कि डिजाइनर कह रहा है कि मैक्सिमम से मैक्सिमम इतना प्रोवाइड करेंगे, तो रूलिंग ग्रेडियंट 3.3% का, 3.3% का प्लेन एंड रोलिंग में, लिमिटिंग ग्रेडियंट 5 का और एक्सेप्शनल ग्रेडियंट 6.7 का। रूलिंग ग्रेडियंट तो डिजाइनर चाह रहा है कि बस ज़्यादा से ज़्यादा मैं इतना ही प्रोवाइड करूंगा। Then limiting gradient, limiting gradient वहां पर जहां पे आप ये चाह रहे हैं कि मैं, मान लीजिए कोई हिल था, अब इस हिल के ऊपर अगर आपको रोड इस तरह से आप इस पर घुमाते हुए ले जा रहे हैं ऊपर, या हिल के ऊपर जब रोड जा रही है तो आपको पता है कि अगर मैं ग्रेडियंट को ऐसा ग्रेडियंट ना करके माइल्ड करवाऊंगा, अगर ग्रेडियंट कम करवाऊंगा तो बहुत ज़्यादा कटिंग करनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा कॉस्ट, बहुत एक्सपेंडिचर हो जाएगा। तो उसे बचाने के लिए आप कहेंगे कि थोड़ा ज़्यादा ग्रेडियंट चल जाएगा, लेकिन आप यही याद रखते हैं कि वो ग्रेडियंट प्रोवाइड करने के बाद कम से कम एक हंड्रेड मीटर का स्ट्रेट स्ट्रेच प्रोवाइड करेंगे, फिर ग्रेडियंट, फिर स्ट्रेट स्ट्रेच, या फिर माइल्ड कर देंगे ग्रेडियंट को, हंड्रेड मीटर से डिस्टेंस से ज़्यादा आप ऐसा ग्रेडियंट, लिमिटिंग ग्रेडियंट नहीं रखेंगे। Exceptional gradient, again same situation, छोटे छोटे स्ट्रेच के लिए एक्सेप्शनल ग्रेडियंट प्रोवाइड करेंगे और फिर सौ मीटर से ज़्यादा एक्सीड नहीं करेंगे। ये वाली लेंथ जो होगी ये लेस देन हंड्रेड मीटर होगी, और फिर उसके बाद माइल्ड या फिर फ्लैट ग्रेडियंट प्रोवाइड करेंगे हंड्रेड मीटर से बड़े का, फिर उसके बाद लेस देन हंड्रेड रखेंगे यहाँ, और फिर ग्रेटर देन हंड्रेड रखेंगे। तो they should be limited for short stretches not exceeding about hundred metres in a stretch, और आप यहाँ पर हंड्रेड मीटर का कम से कम एक जेंटलर ग्रेडियंट या फिर फ्लैट ग्रेडियंट प्रोवाइड करेंगे। अगर हेयर पिन बैंड है, हेयर पिन बैंड क्या होती है, हिली रीजन्स के अंदर आपने देखा होगा कि अगर आप चढ़ाई पर जा रहे थे और एकदम से यू टर्न भी आ गया, चढ़ाई पर जा रहे थे ऐसे और एकदम से यू टर्न भी आ गया, तो वो क्या बन जाएगा, हेयर पिन बैंड बन जाएगा। तो वहां पे आपके पूरे व्हीकल को वो टर्न भी लेना है और चढ़ाई पर भी जाना है, तो उस केस में उस पर्टिकुलर लोकेशन पे आप ग्रेडियंट को रिड्यूस कर देते हैं, कितना, टू पॉइंट फाइव परसेंट तक। तो हेयर पिन बैंड के अंदर टू पॉइंट फाइव परसेंट ग्रेडियंट प्रोवाइड करते हैं। क्रिटिकल लेंथ ऑफ ग्रेड क्या होता है कि ग्रेडियंट कुछ इस प्रकार प्रोवाइड किया जाए कि एक हैवीली लोडेड ट्रक जो है उसकी स्पीड में 25 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा रिडक्शन ना आए, उसे कहते हैं हम क्रिटिकल लेंथ ऑफ ग्रेड। कि आप कितनी लेंथ ऐसे ग्रेडियंट की सीधी सीधी प्रोवाइड करें, उतनी ही प्रोवाइड करें जिससे कि कोई अगर व्हीकल जा रहा था तो उसकी स्पीड में 25 किलोमीटर पर आवर से रिडक्शन इससे ज़्यादा ना आए। कम से कम इतना ग्रेडियंट तो प्रोवाइड करो किसी रोड के ऊपर। तो वो ग्रेडियंट जो हम प्रोवाइड करते हैं वो ड्रेनेज पर्पज के लिए करते हैं, वन इन फाइव हंड्रेड का।
फॉर कंक्रीट ड्रेन्स, और अगर ओपन ड्रेन है तो वन इन टू हंड्रेड का ग्रेडियंट हम प्रोवाइड करते हैं रोड्स पर, ताकि पानी बह करके आगे निकल पाए। कर्व रेजिस्टेंस होता है, कोई व्हीकल जब कर्व के ऊपर जाता है तो उसका ट्रैक्शन था फॉरवर्ड डायरेक्शन में और अब उसने इस डायरेक्शन में स्टीयर कर लिया, तो टी ट्रैक्शन पहले मिल रहा था, अब टी कॉस थीटा ही मिल रहा है, तो कमी आ गई, T minus T cos theta की कमी आ गई, तो जिसे हम बोल देते हैं कर्व रेजिस्टेंस। अब अगर व्हीकल कर्व पर भी चल रहा है, टर्न भी ले रहा है, चढ़ाई पर भी जा रहा है, तो इस केस में चढ़ाई पर जाने की वजह से एम जी साइन थीटा इस व्हीकल को पीछे खींचेगा, तो इस व्हीकल पर डबल अटैक हुआ, एक तो कर्व के कारण इसका ट्रैक्शन कम हुआ और दूसरा इस ग्रेविटी के कंपोनेंट के कारण। तो इसीलिए हम कहते हैं कि ग्रेडियंट को कम कर दो, ग्रेड कंपनसेशन प्रोवाइड कर दो। तो ये ग्रेड कंपनसेशन जो प्रोवाइड किया जाता है वो कितना होता है, it is minimum of, it is minimum of thirty plus R by R या फिर सेवेंटी फाइव बाय आर. इससे ज्यादा मत प्रोवाइड करना। कई बार क्वेश्चन में ये भी बोल देता है कि which out of the following signifies that, इससे ज्यादा ग्रेडियंट नहीं प्रोवाइड करना, ग्रेड कंपनसेशन। तो ये सेवेंटी फाइव बाई आर। तो ये फॉर्मूला किसका है, ये ग्रेड कंपनसेशन का है। कंपनसेटेड ग्रेडियंट कैलकुलेट करना होगा तो रूलिंग ग्रेडियंट या क्वेश्चन में जो गिवन ग्रेडियंट हो उसमें से ग्रेड कंपनसेशन माइनस कर देना, तो कंपनसेटेड ग्रेडियंट आ जाएगा। ग्रेड कंपनसेशन प्रोवाइड करने के बाद जो कंपनसेटेड ग्रेडियंट आता है उसकी वैल्यू चार परसेंट से कम नहीं होनी चाहिए। चार परसेंट से कम अगर ग्रेडियंट है, चार परसेंट से ज्यादा अगर फ्लैटर है ग्राउंड, तो ग्रेड कंपनसेशन प्रोवाइड करने की जरूरत नहीं पड़ती है आपको। जैसे इस क्वेश्चन के अंदर ग्रेड कंपनसेशन कैलकुलेट किया हमने लीस्ट ऑफ दीज टू, तो इन दोनों का लीस्ट आ गया हमारे पास zero point six two five percent. तो पांच में से रूलिंग ग्रेडियंट क्वेश्चन में फाइव परसेंट दिया हुआ था, फाइव परसेंट में से ये माइनस करके कंपनसेटेड ग्रेड बताया जिसकी वैल्यू चार परसेंट से कम नहीं आनी चाहिए, क्योंकि अगर चार से कम आई तो हम कह देंगे चार परसेंट कर दो, कंपनसेटेड ग्रेडियंट को चार परसेंट कर दो, इससे कम रिड्यूस करने की जरूरत नहीं है। देन आते हैं हमारे पास वर्टिकल कर्व्स। वर्टिकल कर्व्स के अंदर क्वेश्चन आपसे अगर बोलेगा वो तो नाम नहीं लिखेगा कि समिट कर्व है या वैली कर्व है, length of vertical curve calculate करने के लिए बोलेगा, जिसमें ये लिख देगा कि पहले एक डाउन ग्रेडियंट आया फिर अप ग्रेडियंट आया, इसका मतलब कौन सा कर्व यूज होगा, वैली कर्व। पहले अप ग्रेडियंट आया फिर डाउन ग्रेडियंट आया तो कौन सा, समिट कर्व। तो वर्ड्स में आपको समझना होगा। फिर आप डेविएशन एंगल कैलकुलेट करेंगे जो कि होगा एल्जेब्रिक, एल्जेब्रिक मतलब साइन के साथ, एल्जेब्रिक डिफरेंस होगा दो ग्रेडियंट का। अगर अप ग्रेडियंट है तो प्लस, डाउन ग्रेडियंट है तो माइनस, तो दिस माइनस दिस करना है तो डेविएशन एंगल आपके पास आ जाएगा, ये वाला डेविएशन एंगल आ जाएगा। तो एल्जेब्रिक डिफरेंस लेना है N one minus N two. अब इनकी जो वैल्यूज हो वो विद साइन पुट कर देना, अप ग्रेडियंट है तो पॉजिटिव, डाउन है तो नेगेटिव। अब समिट ग्रेडियंट, समिट कर्व से रिलेटेड और वैली कर्व से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है ये टेबल।
ये टेबल अगर जेईई एग्जाम में पूछेगा तो कैसे पूछेगा कि आपको एसएसडी कैलकुलेट करने के लिए बोला उसने, सॉरी आपको समिट कर्व की लेंथ कैलकुलेट करने के लिए बोला एसएसडी के अकॉर्डिंग, तो एसएसडी के अकॉर्डिंग बोला तो आप कहेंगे कि let length of the summit curve is greater than SSD, तो N S square upon 4.4। N क्या है? डेविएशन एंगल, यानी कि small N one minus small N two is equal to capital N. S क्या है? एसएसडी की वैल्यू डिवाइडेड बाय 4.4। अगर ये वैल्यू जो आपकी आई, लेट से क्वेश्चन के अंदर एसएसडी दे रखा था 120 मीटर और आपकी वैल्यू आ गई, ये लेंथ ऑफ समिट कर्व आ गया 140 मीटर, तो आप कहेंगे कि हाँ मेरा अजम्पशन सही है, मैंने माना था length of summit curve is greater than SSD, तो आ भी गया, तो ठीक है। लेकिन अगर ये आंसर आ गया लेट से 100 मीटर, तो आप कहेंगे मैंने माना तो था कि length of length of summit curve is greater than SSD, लेकिन कम आया है, तो आवर अजम्पशन इज रॉन्ग, ये फॉर्मूला नहीं यूज करेंगे, अब ये वाला यूज करो, तो नीचे वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। ये कब? जब एसएसडी के अकॉर्डिंग। अगर ओएसडी के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करना होगा तो आप मानेंगे कि let length of summit curve is greater than OSD, फिर N S square upon 9.6 use करेंगे। अगर ये अजम्पशन सही बैठ जाता है तो ठीक है, नहीं तो नेक्स्ट फॉर्मूला आप यूज करेंगे। अब ये एईजेई के अंदर ऐसे क्वेश्चन आएगा डायरेक्ट इन्हीं का यूज करके। यही क्वेश्चन gate में और इंजीनियरिंग सर्विसेज में अगर पूछे तो अब वो चेंज कर देगा। अब वो क्या कहेगा कि एसएसडी आपको दिया हुआ है 120 मीटर और जो ड्राइवर है उसका आई लेवल है 1.5 मीटर, तो वो कहेगा 1.2 ना मान करके 1.5 मीटर मानूंगा मैं, तो ऑब्जेक्ट की हाइट मैं तो 15 सेंटीमीटर ना मान करके 20 सेंटीमीटर मानूंगा। तो जब ये वैल्यूज चेंज हो जाएं, हाइट ऑफ द ऑब्जर्वर या height of driver and height of obstacle, ये वैल्यूज अगर चेंज हो जाएं तो ये फॉर्मूले यूज नहीं कर सकते, तब ये फॉर्मूले यूज नहीं कर सकते। तब क्या करेंगे? तब ये वाले फॉर्मूले यूज करने होंगे डिटेल वाले। इनके अंदर H1 की वैल्यू H2 की वैल्यूज पुट करेंगे, इनमें H1 H2 की वैल्यूज ये पुट करते हैं 1.2 0.15, तब तो ये फॉर्मूले बनते हैं हमारे। तो जब अगर बहुत ही ज्यादा कंसेप्चुअल पूछेगा, जो कि gate या ईएससी में पूछता है, तो उस केस में ये वाले फॉर्मूले आपको याद करने होते हैं। फिलहाल के लिए जेईई एग्जाम में this is more than sufficient. तो समिट कर्व से रिलेटेड ये याद रखना है। वैली कर्व को प्रोवाइड किया जाता है दो बातों के लिए, एक तो कंफर्ट कंडीशन के लिए कि जब आप वैली कर्व में ऐसे नीचे आ रहे थे तो एकदम से आपके व्हीकल के सस्पेंशन पूरे कंप्रेस ना हो जाएं, आपको डिस्कम्फर्ट ना हो, इसलिए तो ये कर्व कैसे प्रोवाइड करें, एक ट्रांजिशन कर्व की तरह प्रोवाइड करें। दूसरा, रात के समय जब आपका व्हीकल डाउन द ग्रेडियंट आ रहा होगा तो आपकी हेडलाइट तो होगी यहाँ तक, आपको यहाँ से आने वाला ऑब्स्टेकल नहीं दिख पाएगा, तो इसलिए ये डिस्टेंस हमेशा इतना मेंटेन रहे, आपकी हेडलाइट का डिस्टेंस इतना मेंटेन रहे कि आप अपने व्हीकल को रोक पाएं, तो एसएसडी के बराबर डिस्टेंस कम से कम यहाँ पर मेंटेन्ड रहना चाहिए। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन लेंथ से रिलेटेड आ जाएगा, लेंथ कैलकुलेट करना।
तो लेंथ ऑफ वैली कर्व का ये फॉर्मूला आप याद रखना, किलोमीटर पर आवर में आप वैल्यू पुट करेंगे तो डायरेक्टली वैल्यू आपके पास आ जाएगी। अगर मीटर पर सेकेंड में पुट करनी है तो ये वाला फॉर्मूला। एज ट्रांजिशन कर्व हम इसे डिजाइन करते हैं। Second, length of transition curve for headlight sight distance, तो ये दो फॉर्मूले याद रखने हैं। When length of the curve is greater than SSD, when length is less than SSD, ये दो फॉर्मूले आपको याद रखने हैं। तो दिस इज मेन अबाउट कि क्या क्या पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है Highway Engineering में। Highway Engineering में जो मेन बातें हैं जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं वो लिमिटेड से ही टॉपिक हैं ये, कि यहीं से ही क्वेश्चंस बनते हैं, यहीं से न्यूमेरिकल्स आपके बनते हैं। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो आप लाइक कर सकते हैं और लाइव स्ट्रीम खत्म होने के बाद आप कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं। साथ ही साथ में इस चैनल के ऊपर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी आप इसे शेयर कर सकते हैं। अब हमारे एग्जाम के अंदर बहुत कम टाइम बचा है, तो उन चीज़ों पर फोकस कीजिएगा जो आपने पढ़ी हैं और आपको अब डिफ़िकल्ट लग रही हैं। नए टॉपिक्स मत छेड़िएगा कि हाँ मैं तो बहुत ही कुछ कॉम्प्लिकेटेड सा अब उठा लेता हूँ, वो पढ़ लेता हूँ। नहीं, जो आपने पढ़ रखा है उसी को रिवाइज करना है, उसमें भी उस पोर्शन के ऊपर अब ध्यान देना है जो थोड़ा सा आपको मुश्किल लग रहा था, जो आपसे बार बार गलतियां हुई उनके ऊपर फोकस कर लेना है। शॉर्ट नोट्स को रिवाइज करें, अपने ऊपर थोड़ा कॉन्फिडेंस रखें कि हाँ मैंने जो पढ़ा है वो सही ही पढ़ा है, ये शॉर्ट नोट्स हैं, अगर ये पढ़ लिया तो मतलब मेरा सब्जेक्ट भी रिवाइज हो रहा है। अब जितने दिन बचे हैं एक दिन के, एक दिन में तीन सब्जेक्ट के शॉर्ट नोट्स, चार के कर सकते हैं तो चार के अपनी आंखों से ज़रूर निकालें। एग्ज़ाम वाले दिन पहुंचते पहुंचते ऐसा ज़रूर हो जाए कि एक दिन में ही आपने सारे शॉर्ट नोट्स अपनी आंखों से निकाल लिए, so as to give you a feeling कि जब एग्ज़ाम देने बैठेंगे तब भी तो सारे के सारे सब्जेक्ट ही तो होंगे उसमें, तब भी तो सारे सब्जेक्ट ही होंगे उसमें। तो इसी तरह से एग्ज़ाम से कम से कम तीन चार दिन पहले फिर पूरे के पूरे, अब ये ज़रूरी नहीं है कि हाँ वर्ड टू वर्ड सब कुछ आप ऐसे हाथ रख के सारा कुछ रिमाइंड कर रहे हैं, पर हाँ आपको फॉर्मूले इंपॉर्टेंट जो हैं वो सारे एक बार नज़र से ज़रूर निकाल लेने हैं, ताकि आपको एक फीलिंग रहे कि मैंने पूरी Civil Engineering को फटाफट से रिवाइज कर दिया। ठीक है, thank you so much, see you again in next session, till then take care, bye bye. Thank you so much everyone.